Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. Start करते हैं एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव का लेक्चर नंबर टू। ओके, पहले लेक्चर में हमने क्या पढ़ा था? रेट मेजरमेंट। क्या पढ़ा था? रेट मेजरमेंट। अब सेकेंड लेक्चर में हम पढ़ रहे हैं, हमारा टॉपिक है increasing and decreasing. Okay, second topic है जिसका नाम है इंक्रीजिंग एंड डिक्रीजिंग। बच्चों हम बात करते हैं ये इंक्रीजिंग एंड डिक्रीजिंग किसके टाइप हैं? ये फंक्शन के टाइप हैं। तो मतलब इस एक्सरसाइज में हमें फंक्शन का नेचर पता करना है कि कौन सा फंक्शन इंक्रीजिंग है या कौन सा फंक्शन डिक्रीजिंग है। मान लीजिए आपके पास कोई फंक्शन है, suppose y is equal to f x. क्या आपके फंक्शन है? Y is equal to f x.
F X
Okay, अब आप देखिए यहाँ पर मैं आपके सामने एक ग्राफ बना रहा हूँ और आप क्या रियलाइज कर रहे हैं, देखिए यहाँ पे, ये देखिए क्या हो रहा है। यहाँ पे आप देख रहे हैं कि x की वैल्यू बढ़ते ही y की वैल्यू भी क्या हो रही है, बढ़ रही है। ये देखिए यहाँ पे ये पॉइंट एक्स वन है और ये पॉइंट क्या है, एक्स टू, और यहाँ पे इसके कॉरस्पॉन्डिंग आउटपुट क्या है, वाई वन, और इसके कॉरस्पॉन्डिंग आउटपुट क्या है, वाई टू। तो आपको क्लियर दिख रहा है कि अगर x की वैल्यू इंक्रीज कर रही है तो y की वैल्यू भी क्या कर रही है, इंक्रीज कर रही है।
increase
ओके, और you can say कि अगर x1 और x2 में दो पॉइंट है जिसमें x2 बड़ा है बाद वाला, तो y1 और y2 में बाद वाला आउटपुट भी बड़ा है, मतलब बाद वाला इनपुट बड़ा है तो बाद वाला आउटपुट भी बड़ा है।
output भी बढ़ा है।
तो ऐसा फंक्शन जिसमें कि इंक्रीज करने पर लगातार इनपुट इंक्रीज करने पर आउटपुट इंक्रीज करता है, ऐसे फंक्शन को हम बोलते हैं क्या, इंक्रीजिंग फंक्शन। क्या बोलते हैं?
Increase
इंक्रीजिंग फंक्शन। अब मैं आपका ध्यान खींचना चाहूंगा दो तरीके के ग्राफ की तरफ। आप दोनों ग्राफ को देखिए और मुझे बताइए कि इसमें आपको क्या समझ में आ रहा है। एक ग्राफ तो आपका सिंपल यही है और दूसरा ग्राफ आपका ये जो है, ये है, फिर ये है, फिर ये है। ये देखिए आप इस ग्राफ में देखिए क्या हुआ है। यहाँ पर ये यहाँ तक इंक्रीज हुआ है, फिर एकदम से फ्लक्चुएशन आया है। क्या आया है? फ्लक्चुएशन। फिर ये इंक्रीजिंग की रेट थोड़ी सी कम हो गई है, अभी भी इंक्रीज हो रहा है मगर रेट थोड़ा सा कम हो गया। फिर फ्लक्चुएशन आया है और फिर इंक्रीज हुआ है, ठीक है ना। तो आप देखिए यहाँ पर बिल्कुल ये एकदम बिल्कुल बिना रुके कहीं पर फ्लो बढ़ रहा है। ओके, तो ऐसे फंक्शन को हम बोलते हैं स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग। क्या बोलते हैं?
strictly increase
स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग फंक्शन। और जिनमें कहीं पर फ्लक्चुएशन आ जाए या कहीं पर आराम कर जाए, फॉर एग्जांपल ये देखिए, ये जो फंक्शन है, हाँ ये देखिए इसमें, तो ये फंक्शन यहाँ से यहाँ तक इंक्रीज है, फिर इसके बाद क्या हो गया, ये कांस्टेंट हो गया, इसके बाद फिर से इंक्रीज करता है। तो ये जो दोनों वैरायटी के फंक्शन है इनको हम बोलते हैं सिंपल इंक्रीजिंग, इन्हीं को हम इंक्रीजिंग बस बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको हम?
increasing
इंक्रीजिंग। बट ये फंक्शन क्या कहलाता है? स्ट्रिक्टली Increasing. Strictly increasing function की पहचान होती कि एफ डैश एक्स जो इसका डेरिव होता है, डेरिवेटिव होता है वो ग्रेटर देन ज़ीरो होता है, और इसकी पहचान होती है एफ डैश एक्स ग्रेटर और इक्वल टू ज़ीरो। मतलब इसमें इक्वल टू ज़ीरो भी रहेगा, f dash x equal to zero, और इसमें क्या होगा, f dash x equal to zero. F dash x equal to zero क्या बता रहा है? ये बता रहा है कि हम कांस्टेंट नेचर का भी सपोर्ट कर लेंगे, बट ये कहीं पर कांस्टेंट नेचर का सपोर्ट नहीं करेगा।
नहीं कर रहा।
ओके, तो क्या समझ में आ रहा है कि हमें अगर f dash x greater than zero है तो स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग होगा, अगर f dash x only equal to zero या ग्रेटर देन जीरो है तो ये सिंपल इंक्रीजिंग या इंक्रीजिंग होगा।
हो
आई बात समझ में ना? तो ये तो हो गया इंक्रीजिंग फंक्शन। दूसरा फंक्शन देखते हैं, ये देखिए ये फंक्शन, ये फंक्शन क्या दिखा रहा है? ये फंक्शन दिखा रहा है कि x की वैल्यू बढ़ेगी तो y की वैल्यू घटेगी, मतलब आप इनपुट बढ़ा रहे हैं और आपका आउटपुट कम होता जा रहा है।
घटेगी।
देखिए यहाँ पे इनपुट में x में आप आगे जा रहे हैं, शुरुआत में आपका x1 था इनपुट, तो x1 के कॉरस्पॉन्डिंग आउटपुट क्या था, y1, जो कि ज़्यादा था, और फिर आपका इनपुट क्या हो गया x2, और x2 के कॉरस्पॉन्डिंग आपका आउटपुट क्या हो गया y2, जो कि कम हो गया।
हाँ।
ओके, तो इनपुट इंक्रीज करने पर आपका आउटपुट डिक्रीज हो रहा है, तो ऐसे फंक्शन को हम कैसा फंक्शन बोलते हैं, डिक्रीजिंग फंक्शन।
डिक्रीज हो
कैसा फंक्शन बोलते हैं, डिक्रीजिंग फंक्शन।
डिक्रीजिंग
फिलहाल ये जो फंक्शन है ये हर पॉइंट पर, हर पॉइंट पर डिक्रीज हो रहा है, कहीं पर भी ये फ्लक्चुएट नहीं हुआ है, कहीं पर कांस्टेंट नहीं आया है, तो ऐसा फंक्शन कहलाएगा स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग। क्या कहलाएगा?
स्ट्रिक्टली डिक्रीज
बट आप एक फंक्शन देखिए, मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखिए, ये देखिए, फिर ये हो गया, फिर ये हो गया। क्या आप इसे स्ट्रिक्टली कह सकते हैं? नहीं कह सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर तो ये डिक्रीज हुआ है, ओके, यहाँ पर कांस्टेंट हो गया है और यहाँ पर क्या हुआ, फिर से डिक्रीज हो रहा है। तो ओवरऑल इस इंटरवल में, इसका इंटरवल, इसकी ज़िंदगी मान लो ए से लेके बी तक है। कहाँ से है? ए से लेके बी तक। तो मैं कहूँगा x belong to A to B में ये फंक्शन कैसा है, क्या ये स्ट्रिक्टली है? नो, ये सिंपल डिक्रीजिंग है, जिसे हम डिक्रीजिंग फंक्शन ही कहते हैं। और इसकी पहचान क्या है स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग की, f dash x less than zero, और इसकी पहचान क्या है, f dash x less than और इक्वल टू ज़ीरो। आई बात समझ में ना? तो ये लेस देन ज़ीरो होता है और ये होता है लेस देन और इक्वल टू ज़ीरो। तो आइए, ये पहचान हो गई फंक्शन की। तो आइए इस एक्सरसाइज में हमें दो टाइप के क्वेश्चन आएंगे। अब देखते हैं, ये तो हो गई पढ़ाई लिखाई कि कैसे क्या होता है। अब टाइप ऑफ क्वेश्चन आएंगे, टाइप ऑफ क्वेश्चन। तो देखिए इस एक्सरसाइज में हमें दो टाइप के क्वेश्चन को झेलना पड़ेगा। हमें दो टाइप के क्वेश्चन मिलेंगे। पहला क्वेश्चन मिलेगा कि आपको इंटरवल दिया रहेगा। क्या दिया रहेगा? इंटरवल दिया रहेगा कि इंटरवल दिया है, कोई इंटरवल ए टू बी दिया है, या close A to close B दिया है, या close A to open B दिया है, और आपको पता करना पड़ेगा नेचर ऑफ द फंक्शन.
क्या पता करना पड़ेगा?
Nature of the function
nature of the function. आपको फ़ंक्शन का नेचर पता करना पड़ेगा। दूसरा क्वेश्चन क्या रहेगा? पहले में क्या है? इंटरवल दिया है और नेचर पता करना पड़ेगा। दूसरा क्वेश्चन है, आपको नेचर दिया रहेगा। क्या दिया रहेगा?
nature interval
nature, और आपको पता करना पड़ेगा इंटरवल। और यही एग्जाम में ज़्यादातर आता है। आपको नेचर दिया रहेगा, बोलेगा कि फ़ंक्शन इंक्रीजिंग है तो बताओ कहाँ पर इंक्रीजिंग है, आपको इंटरवल पूछेगा। फ़ंक्शन डिक्रीजिंग है तो कहाँ पर डिक्रीजिंग है, इंटरवल पूछेगा। ओके, अभी तक आपको एक चीज समझ में आ गई होगी बच्चों कि फ़ंक्शन जो इंक्रीजिंग या डिक्रीजिंग होता है वो हमेशा फ़ंक्शन के इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग की पहचान है कि जैसे ये इंक्रीजिंग है तो इंक्रीजिंग में क्या होता है, f dash x greater than zero, और डिक्रीजिंग कहाँ होता है, f dash x less than zero.
zero
तो मतलब इंक्रीजिंग और डिक्रीजिंग की जो घटनाएँ हमको देखने को मिलती है वो हमेशा इस पॉइंट के, ये पॉइंट क्या है, f dash x equal to zero है कि नहीं है, इस पॉइंट के अड़ोस पड़ोस में देखने को मिलती है।
हाँ
जो इंक्रीजिंग और डिक्रीजिंग की घटनाएँ हैं वो हमेशा हमें इस पॉइंट के अड़ोस पड़ोस में देखने को मिलती हैं।
मिलती है।
समझ में आ गया ना, f dash x equal to zero मतलब कांस्टेंट नेचर जहां पे आता है तो कांस्टेंट नेचर के आजू या बाजू ही देखने को मिलती है।
मिलती है।
तो ये वाली चीज हमारी इंटरवल ढूँढने में बड़ी मदद करेगी, क्योंकि जो हमारा इंटरवल पाया जाएगा इंक्रीजिंग का डिक्रीजिंग का, वो f dash x equal to zero के अड़ोस में होगा या उसके पड़ोस में होगा, ऐसा समझ सकते हैं आप।
पड़ोस।
ओके, तो चलिए अब करते हैं सीधे सीधे क्वेश्चंस, क्वेश्चन आ जाते हैं हम। ओके, तो देखते हैं पहला क्वेश्चन, बोलिए जी।
सर नोट्स बना लें।
ओके, यही। तो देखिए अब हम बात करते हैं कि पहला question example number seven NCERT का, एग्जाम्पल नंबर सेवन देखते हैं कैसे करेंगे। Example number seven, example number seven कहा गया है show that the function f x equal to seven x minus three. तो फ़ंक्शन क्या दिया है, f x equal to seven x minus three. Okay, seven x minus three, ये कह रहा है कि शो करो कि ये इंक्रीजिंग इन आर, इन क्या आर. अब बड़े शब्दों में are they दिया। बच्चों आप लोग जानते हो कि आर का मतलब क्या होता है, कयामत से कयामत तक, minus infinity to plus infinity. Okay, अब वैसे भी कोई भी जानता है एफ एक्स, एफ एक्स को किससे रिप्लेस करते हैं हम लोग, वाई से। किससे रिप्लेस करते हैं, y equal to seven x minus three.
Y
अगर आप इसका ग्राफ बनाएँगे तो मालूम ये लाइन कैसी जाएगी, ये लाइन कुछ ऐसी जाएगी इस तरीके से। तो आप देखिए x की वैल्यू बढ़ने के साथ साथ y की वैल्यू क्या हो रही है, बढ़ रही है, और एक फ्लो में बढ़ रही है, कहीं भी फ्लक्चुएशन नहीं आ रहा है।
रही है।
समझ में आया ना? तो इसलिए फ़ंक्शन क्या होगा, स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग। ये तो ग्राफिकल मेथड, बट आपको एग्जाम में अपने ये नहीं लिख के आना है। आपको एग्जाम में क्या लिख करके आना है, आपको एग्जाम में दिया है f x equal to seven x minus three. क्या दिया है, इंटरवल दिया है और नेचर पूछ रहा है। क्या पूछ रहा है बच्चों, nature.
Nature
तो इसको डिफरेंशिएट कर दीजिए, एफ डैश एक्स डिफरेंशिएट किया, बोलिए कितना आ गया, सेवन। क्या आ गया, सेवन। अब बताइए एफ डैश एक्स जो सेवन है वो ग्रेटर देन जीरो है कि लेस देन जीरो है?
ग्रेटर देन ज़ीरो है। तो ये फ़ंक्शन ग्रेटर देन ज़ीरो है और एफ़ डैश एक्स जब ग्रेटर देन ज़ीरो होता है तो क्या होता है? स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग तो बिना कुछ करे ये स्ट्रिक्टली क्या है? इंक्रीजिंग है। आई बात समझ में?
Yes.
चलिए, अगला क्वेश्चन करते हैं। तो एग्ज़ाम्पल नंबर सेवन हो चुका है, अब देखते हैं example number eight. Example number eight क्या कह रहा है, ये देखते हैं। एग्ज़ाम्पल नंबर एट क्या कह रहा है? एग्ज़ाम्पल नंबर एट कह रहा है show that the function f is given by, आपके पास एक फ़ंक्शन दिया गया है f x equals to x cube minus three x square plus four x. कहाँ पर दिया ये function? X belongs to R में। कहाँ? एक्स बिलोंग्स टू are में। शो करिए कि ये कैसा फ़ंक्शन है, इंक्रीजिंग है। कैसा है ये?
Increasing.
Increasing है। आइए तो इसको डिफरेंशिएट कर लेता हूं मैं। So f dash x equal to कितना आ जाएगा? Three x square minus six x और प्लस कितना? Four. Three x square minus six x plus four. Show करना है कि डिक्रीजिंग है। डिक्रीजिंग कब होगा? जब ये x की हर वैल्यू के लिए, डिक्रीजिंग के लिए एफ डैश एक्स क्या आता है बेटा? निगेटिव। क्या आता है? निगेटिव आता है। निगेटिव मतलब less than zero, less than zero. X for x belongs to R. तो आप चाहें तो चेक भी कर सकते हैं कोई भी वैल्यू डाल करके, नहीं तो एक और तरीका मेरे पास है, थोड़ा सा मॉडर्न तरीका कह लीजिए उसको। देखिए मैं क्या करता हूँ इसको, मैं इसको लिखता हूँ three x square minus six x plus three, three x square plus six x plus three plus one. क्या मैं इसको ऐसा लिख सकता हूँ कि नहीं लिख सकता? बिल्कुल लिख सकता हूँ। अब f dash x equals to, मैंने थ्री कॉमन ले लिया इन तीनों टर्म से, तो ये क्या बच गया मेरे पास? X square minus two x plus कितना? वन, प्लस कितना? One. So f dash x equal to three bracket में एक्स माइनस वन का होल स्क्वायर प्लस कितना? वन। अब जरा दिमाग लगाइए, ये होल स्क्वायर है, ये क्या है? होल स्क्वायर कभी निगेटिव होता नहीं, हमेशा क्या होता है? पॉजिटिव। हमेशा क्या होता है? पॉजिटिव होता है या जीरो होता है। ओके, तो मतलब ये वाली जो चीज है हमेशा या तो जीरो आएगी या तो क्या आएगी? पॉजिटिव आएगी। और जीरो या पॉजिटिव में वन जुड़ा हुआ है, क्या जुड़ा हुआ है?
One zero से बड़ा होगा।
वन। तो नहीं नहीं नहीं, जीरो से नहीं बड़ा, वन से बड़ा, वन से बड़ा। ये तो ये तो जीरो हो सकता है ना, तो अगर हद से हद ये गिर के क्या होगा? ये जीरो हो जाएगा। तो जीरो प्लस वन क्या होगा? वन ही तो होगा। मतलब एफ डैश एक्स हर हालत में क्या होगा? वन से बड़ा या वन के इक्वल। और जो वन से बड़ा है वो तो जीरो से क्या होगा? बड़ा ही होगा। यस और नो? तो वन के तो इक्वल भी हो सकता था, ये वन के क्या हो सकता था? इक्वल भी हो सकता था, बट हमें तो जीरो से कंपेयर करना है ना। तो जो वन के इक्वल भी है तो जीरो से तो क्या है? बड़ा है। तो इसका मतलब ये क्या होगा? स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग। कैसा होगा? स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग। दूसरा तरीका है कि आप इसमें कोई भी वैल्यू डाल के देख लें, आप इसमें कोई भी वैल्यू डाल करके देख लें, माइनस इन्फिनिटी से प्लस इन्फिनिटी के बीच का, आपको अगर पॉजिटिव आंसर आ जाए तो इसका मतलब क्या है? ये स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग। आई बात समझ में ना? तो ये अपने पास में एफ डैश एक्स क्या आ रहा है? Greater than zero, it means this is strictly Increasing. Any problem? तो ये हो गया हमारे पास स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है। क्वेश्चन कह रहा है prove that, example number nine देखते हैं, एग्जाम्पल नंबर नाइन। हाँ, अब देखिए एग्जाम्पल नंबर नाइन में फिर से क्वेश्चन में इंटरवल दिया है और नेचर पूछ रहा है। <coughs> क्वेश्चन कह रहा है prove that the function given by f x equal to cos x. तो फंक्शन मेरे पास क्या दिया है, f x equal to cos x. पहला इंटरवल दिया है ए इंटरवल, कह रहा शो करिए कि it is decreasing in zero to pi, open interval zero to pi.
Pi
Second, increasing in interval pi to two pi. और थर्ड बात कही गई है कि शो करिए कि ये जो है neither increasing nor decreasing in interval zero to two pi.
decreasing
ये आपको शो करना है, तीन चीजें हैं, ये आपको शो करना है।
constant
ठीक है जी, चलिए आइए सॉल्व करते हैं। तो सबसे पहले आपके पास जो फंक्शन है वो एफ एक्स इक्वल टू कितना है भाई साहब, cos of x.
cos x
Differentiate कर दीजिए, f dash x, cos x का डिफ्रेंशिएशन क्या होगा बोलिए, minus का sine x.
one minus sin x sin
F dash x equal to हो गया माइनस का साइन एक्स। ओके, अब हमें सबसे पहला इंटरवल चेक करना है। देखिए इंटरवल जीरो टू पाई में क्या शो करना है कि डिक्रीजिंग है, क्या है, decreasing है।
decreasing
तो x belongs to zero to pi, ये देखिए जीरो ये होता है, पाई ये होता है। फर्स्ट क्वाड्रेंट में हमें किसका साइन चेक करना है, साइन एक्स का। किसका साइन चेक करना है, साइन एक्स का।
x का
तो फर्स्ट क्वाड्रेंट में आप जानते हैं साइन का घर पॉजिटिव होता है, ऑल पॉजिटिव होते हैं इसमें। और सेकेंड क्वाड्रेंट भी किसका होता है, साइन का घर।
पॉजिटिव साइन का
तो आप लिखेंगे in x belongs to zero to pi, sine x जो होता है वो क्या होता है, ग्रेटर देन, बट हमें क्या चाहिए, माइनस साइन एक्स।
pi ज़ीरो होता है। हाँ
तो माइनस साइन का मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो माइनस साइन एक्स क्या होगा, लेस देन जीरो होगा कि नहीं होगा।
ज़ीरो हाँ
और माइनस साइन एक्स क्या है हमारा, f dash x.
x
तो अल्टीमेटली एफ डैश एक्स क्या गया, लेस देन जीरो।
ज़ीरो
और एफ डैश एक्स अगर लेस देन जीरो आया है तो क्या होगा, स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग।
डिक्रीजिंग
क्या होगा, स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग।
डिक्रीजिंग
तो देखिए चेक करिए, पहला ऑप्शन आपका आ चुका है कि जीरो से लेके पाई में क्या होगा, ये स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग होगा।
डिक्रीजिंग हाँ
ठीक है जी, आइए सेकेंड देखते हैं। ओके, सेकेंड इंटरवल हमारे पास दिया गया है x belongs to pi to two pi, pi to two pi.
two pi
ये देखिए, तो ये है मेरे पास पाई, सॉरी ये है पाई और ये क्या है टू पाई। हमें यहाँ से यहाँ तक मूव करना है, हमें यहाँ से यहाँ तक मूव करना है। आप जानते हैं A S T C rule, all sine tan cos, yes और नो।
हाँ
अपने पास एफ डैश एक्स क्या आया है, अपने पास एफ डैश एक्स आया है माइनस साइन एक्स। क्या आया है, minus sine x.
minus sine x
अब आप देखते हैं पाई से लेके टू पाई मतलब थर्ड एंड फोर्थ क्वाड्रेंट में, थर्ड एंड fourth quadrant में for x is between pi to two pi, जो साइन एक्स की वैल्यू है बताइए क्या होती है, निगेटिव की पॉजिटिव?
four
नेगेटिव, मतलब sine x less than zero. But हमें क्या चाहिए? हमें तो माइनस साइन एक्स चाहिए। सो मैं चेक करता हूँ, माइनस साइन का मल्टीप्लाई कर दीजिए तो minus sine x is greater than zero, मतलब फाइनली हमारे पास क्या आ गया है, f dash x greater than zero.
Zero. Strictly increasing.
तो ये क्या होगा? Strictly Increasing.
Increasing.
आई बात समझ में? लास्ट इंटरवल हमें दिया गया है, तीसरा interval, x belongs to open interval zero to two pi, zero to two pi.
Two pi.
तो आपने देख लिया कि फर्स्ट शुरू के क्वाड्रेंट में साइन एक्स की वैल्यू क्या रही थी? पॉजिटिव आ रही थी, तो आपका माइनस साइन एक्स क्या आ गया था? निगेटिव आ गया था। मतलब इन दो क्वाड्रेंट में जो आपका फलन फंक्शन था वो कैसा आया है? डिक्रीजिंग।
Decreasing.
और इन दो क्वाड्रेंट में आपका फंक्शन कैसा आया है?
In
increasing आया है। आया है ना?
हाँ।
इनमें कैसा आया है? इंक्रीजिंग आया है। तो ओवर ओवरऑल इंटरवल जीरो से लेके टू पाई में ना तो ये कंप्लीटली इंक्रीजिंग है ना ये कंप्लीटली डिक्रीजिंग है।
डिक्रीजिंग।
तो ये कहलाएगा नाइदर इंक्रीजिंग नॉर डिक्रीजिंग।
डिक्रीजिंग।
आ गया जी समझ में?
हाँ।
तो ये ना तो इंक्रीजिंग है ना तो डिक्रीजिंग है।
डिक्रीजिंग।
ठीक है जी, चलिए तो इस तरीके हमने सॉल्व कर लिया है। ये टॉपिक था हमारा कि हम कैसे पता करते हैं कि कोई <clears throat> function जो है इंक्रीजिंग है या डिक्रीजिंग है। आई बात समझ में? तो इस तरीके से हम फंक्शन को पता कर सकते हैं कि वो इंक्रीजिंग है या डिक्रीजिंग है। आइए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट टाइप टू। अब टाइप टू के क्वेश्चन आएंगे। अभी तक आपने टाइप वन देखा जिसमें आपको इंटरवल गिवन रहता था और आप फंक्शन का नेचर पता करते थे। अब आप देख रहे हैं टाइप टू जिसमें आपको नेचर गिवन रहेगा और आप इंटरवल पता करेंगे। मैं एक बात आपसे फिर दोहराना चाहूँगा कि इंक्रीजिंग और डिक्रीजिंग का मामला केवल इस पॉइंट के आजू बाजू उठता है। ये पॉइंट क्या कहलाते थे? क्रिटिकल पॉइंट। क्या कहलाते थे? Critical point. Critical point में एफ डैश सी की वैल्यू क्या होती है? जीरो। ओके, मतलब इसके आजू और बाजू ही इनका मामला उठता है। ये हमारी हेल्प करने वाला है। आइए क्वेश्चन देखते हैं। कह रहा find the interval, example number ten, example number ten, example number ten कह रहा है कि find the interval, find the interval in which the function given by f x equals to, find the interval in which the function given by f x equal to x square minus four x plus six, x square minus four x plus six. कह रहा कि वो इंटरवल बताइए जिसमें ये फंक्शन नंबर वन इंक्रीजिंग है, नंबर टू डिक्रीजिंग है। आइए बताते हैं। नंबर वन इंक्रीजिंग है, नंबर टू डिक्रीजिंग है। तो हम सबसे पहले एफ डैश एक्स निकालते हैं। एफ डैश एक्स निकालते हैं। एफ डैश एक्स निकालेंगे कितना आएगा? Two x minus four, x square का टू एक्स और इसका कितना आएगा?
Four. Four.
Four. हमारे पास ये जो फंक्शन दिया गया है यह क्या है? पॉलिनोमियल। क्या है?
Polynomial.
Polynomial. Polynomial का डोमेन बोले या ना बोले हमेशा होता है क्या? Minus infinity to plus infinity.
Infinity.
Okay, अब हम इस फ़ंक्शन से पूछेंगे कि क्यों भाई तुम क्रिटिकल पॉइंट पे कब गए थे? मतलब तुम मैक्सिमम या मिनिमम कब हुए थे?
हम्म
ओके मतलब तुम रेस्ट पे कब आए थे? तो बोलेगा ओके एफ़ डैश एक्स को किससे कंपेयर कर लो? ज़ीरो से। कब से compare so two x minus four equal to zero मतलब टू एक्स इक्वल टू कितना? फोर। तो एक्स इक्वल टू कितना आ गया? टू।
टू
मतलब टू पर ये फ़ंक्शन जो था वो रेस्ट में गया था। कहाँ पर गया था?
रेस्ट
रेस्ट में। मतलब जो भी होना है वो या तो टू के आजू होगा या टू के बाजू होगा।
बाजू
तो अपना जो ब्रेकिंग पॉइंट मिल गया, क्रिटिकल पॉइंट क्या मिल गया? टू।
टू टू
क्या मिल गया? टू। अब देखिए जी, अब अपने पास दो इंटरवल बन चुके हैं। कितने इंटरवल?
दो
दो इंटरवल। एक इंटरवल बना है ब्रेकिंग पॉइंट के, क्रिटिकल पॉइंट के लेफ़्ट साइड, जिसका नाम है माइनस इन्फिनिटी टू टू, और दूसरा इंटरवल बना है two to infinity, two to infinity.
infinity
तो अब हमें एक टेबल बनानी है, यहाँ पे लिखेंगे हम इंटरवल। क्या लिखेंगे?
इंटरवल
इंटरवल। ओके, यहाँ पर हम लिखेंगे sine of f dash x, sine of f dash x, और यहाँ पे हम लिखेंगे नेचर।
X
क्या लिखेंगे? नेचर, क्योंकि एफ डैश एक्स का साइन ही तो नेचर बताता है।
sir हाँ
अगर f dash x greater than zero है तो क्या आएगा? Increasing.
Increasing
F dash x less than zero है तो क्या आएगा? डिक्रीजिंग। तो चलिए पहला इंटरवल है माइनस इन्फिनिटी से लेके कहाँ तक?
टू
टू तक। आप अपने मन से माइनस इन्फिनिटी से टू के बीच में कोई पॉइंट ले लीजिए, जीरो। क्या ले लिया मैंने?
zero
zero. Minus infinity से लेकर टू के बीच में मैंने कोई पॉइंट क्या ले लिया?
zero
zero. और उसमें मैं अब एफ डैश एक्स का पता करता हूँ नेचर। एफ डैश एक्स मेरे पास क्या है? Two x minus four. F dash x क्या है? Two x minus four.
four
मैंने मन ही मन में एक्स की जगह जीरो रख करके देखा, क्योंकि मुझे जीरो पर चेक करना है। तो टू इंटू जीरो कितना हो गया? जीरो। और जीरो माइनस फोर कितना आया? माइनस फोर। कितना आ गया?
minus four
minus four. तो मुझे माइनस फोर नहीं, मुझे केवल वैल्यू चाहिए। तो एफ डैश एक्स का साइन क्या आ रहा है? निगेटिव। क्या आ रहा है?
negative negative
negative. मतलब इस तरफ, इस इंटरवल में क्या होगा? ये स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग। क्या होगा? स्ट्रिक्टली decreasing.
decreasing
आया समझ में कि नहीं आया?
हाँ
अब चलिए आगे देखते हैं अगला इंटरवल। अगला इंटरवल क्या बन रहा है? टू टू इनफाइनाइट।
infinity
अब टू से लेके इनफाइनाइट के बीच का कोई पॉइंट ले लो, थ्री ले लो, फोर ले लो, फाइव ले लो, टेन ले लो, जो लेना हो ले लो। ओके, टू पॉइंट वन ले लो। क्या ले लो? Two point one.
point one
आइए पुट करते हैं अपने फंक्शन में एफ डैश एक्स में। तो एफ डैश एक्स मेरे पास कितना आया भाई साहब? टू एक्स माइनस फोर करके आया शायद, है ना?
हाँ
Yes, two x minus four है। चलिए <coughs> टू एक्स माइनस फोर। तो मैंने रफ पेपर में जाके कहीं पर एक्स की जगह मैंने क्या पुट कर दिया? दो से बड़ी कोई वैल्यू टू पॉइंट वन। तो two into two point one minus कितना? फोर।
four
तो आपको पता होगा two into two point one कितना आएगा?
four two four point two positive
four point two minus कितना? four. ये कितना आ गया? Zero point two. ये क्या पॉजिटिव की निगेटिव? positive है, इसका मतलब ये क्या होगा? स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग, स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग। आई बात समझ में ना? चलिए स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग। तो अगर आपको क्वेश्चन कहे कि कहाँ पर ये स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग है तो आप ये बता सकते हैं, कहाँ पर स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग है तो आप ये, सॉरी स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग है तो ऊपर वाला पार्ट, स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग है तो नीचे वाला पार्ट। बट एक बात मैं आपसे कहूँ, अगर आपसे मैं पूछूँ कि डिक्रीजिंग, स्ट्रिक्टली नहीं बोल रहा हूँ मैं, क्या बोल रहा हूँ?
Decreasing
decreasing. तो आप क्या करिए, ये जो रेस्ट वाला पॉइंट है, टू क्या है? रेस्ट है, टू पे क्या है? रेस्ट है, इसको इन्वॉल्व कर लो। क्या कर लो? इसको इन्वॉल्व कर लो।
involve
तो ये माइनस इन्फिनिटी से लेके टू, टू पहले ओपन में था, अब क्या कर लो?
close
क्लोज में। तो देखिए ध्यान से, डिक्रीजिंग नेचर तो है ही, साथ में आराम का मामला भी शामिल हो चुका है। अब हो चुका कि नहीं हो चुका? तो अब ये स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग नहीं रहेगा, अब ये क्या रहेगा? प्लेन डिक्रीजिंग।
decreasing
अगर मैं आपसे बात करूं मुझे इंक्रीजिंग बताओ, तो टू मेरे को इंक्लूड कर लो और साथ में कितना? इन्फिनिटी।
infinity
सो ये क्या हो जाएगा अब? इंक्रीजिंग। आई बात समझ में? यस, वेरी गुड। चलिए अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन देखते हैं, एग्जाम्पल नंबर इलेवन, वो भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है। <clears throat> एग्जाम्पल नंबर इलेवन कह रहा find the interval in which the function given by f x equals to four x cube minus six x square minus seventy two x plus thirty, plus कितना?
eleven
Thirty, is increasing and second कितना है? डिक्रीजिंग। कह रहा बताइए इंटरवल क्या है। अब सबसे पहले देख लीजिए कैसा फंक्शन है, पॉलिनोमियल फंक्शन है। मतलब पॉलिनोमियल फंक्शन की नॉर्मली जो डोमेन होती है वो क्या होती है? Minus infinity to plus infinity, वो तो होती है। मतलब अगर आपको ना भी बोले तो आप क्या कहेंगे, x belongs to minus infinity to plus infinity, या आप ऐसे भी लिख सकते हैं एक्स बिलोंग्स टू आर, ये भी लिख सकते हैं। चलिए, बट आपने प्रिकॉशनरी क्या किया, सबसे पहले आपने ऐसा बना लिया, एरो बना के minus infinity to plus infinity. अब पता करते हैं कहाँ कहाँ फंक्शन का आराम हुआ है, क्योंकि आराम तब होता है जब आप जीत जाते हैं या आप हार जाते हैं, है ना।
हाँ हाँ
जीतने के लिए आप इंक्रीज करते हैं और हारने के लिए आप डिक्रीज करते हैं। आराम आप दो ही चीज़ों में करते हैं, या तो आपको बहुत बड़ी जीत मिल गई हो या आपको बहुत बड़ी हार मिल गई हो।
हाँ
ओके, जीत जाते हैं तो खुशी से आराम करते हैं और हार जाते हैं तो डिप्रेशन से, गम से बाहर आने के लिए आराम करते हैं। ओके, चलिए आइए देखते हैं। तो देखते हैं हम कहाँ पर हमारे आराम के पॉइंट हैं। तो एफ डैश एक्स पहले निकालता हूँ मैं, एफ डैश एक्स देखिए फोर इंटू एक्स का क्यूब, फोर थ्री जा ट्वेल्व एक्स स्क्वायर होगा कि नहीं होगा, माइनस ट्वेल्व एक्स होगा और माइनस कितना seventy two F dash x.
हाँ
देखो जो जो कॉमन आ रहा कॉमन ले लो, यहाँ से मेरे को ट्वेल्व कॉमन दिख रहा है, क्या कॉमन दिख रहा है, और ये मेरे पास बचा x square minus x minus six.
ट्वेल्व
Okay, तुरंत फैक्टराइज कर लो, यहीं पर फैक्टराइज कर लो, ट्वेल्व बोलिए ये सोनू, एक्स स्क्वायर मल्टीप्लाई करने पर माइनस सिक्स और, अ, सम करने पर माइनस का वन, बोलो भाई क्या होगा, आई थिंक माइनस का थ्री एंड प्लस का टू, यस।
और प्लस का टू एक्स माइनस कितना? सिक्स। ठीक है जी, आगे समझ में।
हाँ।
So f dash x equal to twelve बाहर बैठा हुआ है, एक्स कॉमन लिया ब्रैकेट में x minus three plus two common लिया कितना हुआ x minus three. So solve करने पर आया ट्वेल्व, यहाँ आ गया एक्स माइनस थ्री और x plus two, two, okay.
three two
तो मेरे पास पॉइंट आ चुके हैं, ये मेरे पास एफ डैश एक्स आ चुका है। So f dash x equals to है ट्वेल्व, बोलिए ये सोनू, और ऊपर कितना आया था मेरे पास x minus three, x minus three and x plus two.
हाँ। Three x plus two
चलिए पता करते हैं क्रिटिकल पॉइंट के लिए एफ डैश एक्स को किससे कंपेयर करना पड़ता है, जीरो से।
zero
तो एफ डैश एक्स को जीरो से कंपेयर करेंगे तो ट्वेल्व तो जीरो होगा नहीं, तो एक क्रिटिकल पॉइंट आएगा एक्स इक्वल टू थ्री और एक आएगा x equal to minus two.
minus sir ये maxima minima ही निकाल रहे हैं ना?
Okay, मैक्सिमा मिनिमा नहीं, हम इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग निकाल रहे हैं। अगर मैक्सिमा मिनिमा निकलेगा तो इन पर निकलेगा, वो एक अलग चीज़ है।
अलग
अभी हम निकाल रहे हैं इंक्रीजिंग और डिक्रीजिंग, फंक्शन कहाँ पर बढ़ रहा है कहाँ पर घट रहा है।
डिक्रीज
ओके ठीक है ना। चलिए ये देखिए, ये मैंने लाइन खींच दी, ये है माइनस इन्फिनिटी से लेके कितना, प्लस इन्फिनिटी। पहला आराम कहाँ पर हुआ है बोलिए, माइनस टू पर। कहाँ पर हुआ है, माइनस टू पर।
माइनस
अब हम ये नहीं जानते हैं कि आराम कैसा हुआ, ये हारने वाला आराम है या जीतने वाला आराम है, वो तो एफ डैश एक्स बताएगा।
जीरो
कौन बताएगा, एफ डैश एक्स। बट ये है कि आराम है, है ना। हो सकता है ये, ये वाला पॉइंट माइनस टू हो, या हो सकता है ये वाला पॉइंट माइनस टू हो, बट ये पता है हमें कि हाँ ये आराम हुआ है यहाँ पे, because f dash x equal to कितना है, जीरो है।
माइनस ज़ीरो
अगला आराम कहाँ पे हो रहा है, थ्री पे। कहाँ पे हो रहा है, थ्री पे।
थ्री
ठीक है जी। तो अब देखिए हमारे इंटरवल कौन कौन से बन गए, तीन इंटरवल बने, एक ये, एक ये और एक ये।
ये
चलिए तो हमारे इंटरवल बन गए हैं, एक बना है माइनस इन्फिनिटी से लेके माइनस टू, तो हम वही डिब्बे बना लेंगे। क्या लिखेंगे यहाँ पे, इंटरवल। क्या लिखेंगे यहाँ पे, interval, है ना।
interval
<coughs> यहाँ पे क्या लिखेंगे, sign of
sign of function
f x, f dash x, okay.
f dash
और यहाँ पे क्या लिखेंगे, नेचर। क्या लिखेंगे हम, nature.
nature
चलिए तो एफ डैश एक्स मैं जल्दी से लिख लेता हूँ। तो एफ डैश एक्स मेरे पास कितना है, ट्वेल्व है और एक्स माइनस थ्री है and x plus two I think, यही है ना बेटा।
हाँ हाँ
हम्म, चलिए तो पहला इंटरवल मेरे पास कितना आया है पता आपको, minus infinity to I think minus two. कितना है, minus infinity to minus two.
minus
ये देखिए माइनस, इनके बीच का कोई पॉइंट ले लीजिए, माइनस थ्री, क्या ले लिया, minus three.
minus minus
चलिए पुट करते हैं एफ डैश एक्स में। यहाँ पे तो कुछ पुट नहीं कर सकते, ट्वेल्व है तो ट्वेल्व का नेचर क्या है, प्लस है, positive.
plus
X minus three और आपको क्या पुट करना है, माइनस थ्री एक्स की जगह, तो माइनस थ्री माइनस थ्री कितना हो गया, माइनस सिक्स, तो ये इसका साइन क्या हो गया, निगेटिव।
हाँ negative
और माइनस थ्री प्लस टू ये भी क्या हो गया, निगेटिव।
negative
तो पॉजिटिव इंटू निगेटिव निगेटिव और निगेटिव इंटू पॉजिटिव क्या हो गया, पॉजिटिव। मतलब ओवरऑल आंसर क्या आया, positive.
positive strictly increasing increasing
तो ये फंक्शन कैसा होगा, strictly increasing, strictly, पहली बात खत्म हो गई। अब आइए देखते हैं टू से लेके माइनस टू से लेके थ्री के बीच में, क्यों, क्योंकि देखिए दूसरा इंटरवल आपका माइनस टू से क्या है, थ्री है, तो माइनस टू से लेके थ्री के बीच का कोई पॉइंट ले लो, जीरो, क्या ले लिया?
three ज़ीरो
ज़ीरो। आइए पुट करते हैं तो बारह का निशान क्या है? प्लस। ज़ीरो माइनस थ्री क्या आएगा? निगेटिव। यस और नो? और ज़ीरो प्लस टू क्या आएगा? पॉजिटिव। बोलिए यस और नो। ज़ीरो प्लस टू क्या आएगा? पॉजिटिव।
पॉजिटिव
मतलब आंसर ओवरऑल क्या आएगा?
नेगेटिव
निगेटिव। मतलब ये क्या होगा? स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग।
डिक्रीजिंग
अब थोड़ा ग्राफ का आइडिया आपको लग रहा है। देखिए शुरुआत में क्या था? इंक्रीजिंग, और बाद में क्या हुआ है?
हाँ डिक्रीजिंग
मतलब जो ग्राफ गया है इस तरीके से गया है, इंक्रीजिंग टू डिक्रीजिंग।
डिक्रीजिंग हाँ
समझ में आया? तो जो टू पॉइंट पर किस पर आराम हुआ है? माइनस टू पर। क्या हुआ है?
हाँ आराम
माइनस टू पर आराम हुआ। तो माइनस टू के पहले क्या था? इंक्रीजिंग था, और माइनस टू के बाद क्या है?
इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग
मतलब माइनस टू पर इसकी वैल्यू क्या रही होगी? मैक्सिमम।
मैक्सिमम
समझ गए ना? तो भविष्य में माइनस टू क्या बनेगा? Point of maxima. Point of, समझ में आया?
maximum
पॉइंट ऑफ मैक्सिमा। अब देखते हैं।
और सर ये तो इस पे ज़ीरो आती थी ना?
हाँ तो भैया इस पे ज़ीरो एफ डैश एक्स आता है ना, फंक्शन थोड़ा ना ज़ीरो आएगा, एफ डैश एक्स ज़ीरो आएगा।
हाँ।
एफ डैश एक्स से किसका पता चलता? आराम का, आराम का और नेचर का।
आराम।
तो आजू बाजू का नेचर देखो, इस तरफ क्या इंक्रीजिंग है, इस तरफ क्या है? डिक्रीजिंग है। तो इंक्रीजिंग से डिक्रीजिंग कब होगा?
इंक्रीजिंग
जब आप टॉप पे पहुंचोगे, हाँ है ना?
हाँ
जब आप टॉप पे होगे तभी तो घटोगे, समझ गए?
हाँ
तो इंक्रीजिंग से डिक्रीजिंग, जब आप बढ़ के घटोगे तो एक समय कहां पर पहुंचोगे?
डिक्रीजिंग
टॉप पर।
टॉप पे यस
यस और नो? तो वो माइनस टू पर जो वैल्यू आएगी वो क्या होगी? टॉप पे।
मैक्स यस
क्लियर हुआ ना? बट माइनस टू पे कौन सी वैल्यू? एफ एक्स की कि एफ डैश एक्स की?
एफ एक्स
एफ एक्स की। एफ डैश एक्स तो कितना है? जीरो है।
ज़ीरो है।
डन, ठीक है। अब अगला पॉइंट देखता हूं। अगला पॉइंट है three to infinity. Three to infinity, three to infinity पे देखते हैं।
infinity
अभी देखिए ये <coughs> माइनस टू के पहले इंक्रीजिंग, फिर क्या हो गया? डिक्रीजिंग, फिर क्या हो गया?
डिक्रीज
डिक्रीजिंग। अब थ्री टू इन्फिनिटी में देखिए कोई भी पॉइंट ले लो, थ्री से बड़ा ले लो, चार ले लो, क्या ले लो?
चार
चार। तो ट्वेल्व तो पॉजिटिव है ही। फोर माइनस थ्री क्या आएगा? पॉजिटिव। और फोर प्लस टू क्या आएगा? पॉजिटिव। तो ओवरऑल आंसर क्या आ गया?
पॉजिटिव
पॉजिटिव। तो ये क्या होगा? स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग।
इंक्रीजिंग इंक्रीजिंग
क्या होगा? स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग। तो ये मतलब ये, ये क्या कर रहा है? अब इंक्रीज कर रहा है।
हाँ
समझ में आया ना? देखिए तो थ्री पर जो है ये थ्री के इस तरफ क्या कर रहा है?
अब बढ़ रहा
इंक्रीज कर रहा है।
हाँ इंक्रीज
थ्री के इस तरफ क्या कर रहा है? तो देखिए ध्यान से, थ्री के पहले ये डिक्रीज कर रहा था और थ्री के पहले क्या कर रहा है? इंक्रीज कर रहा है।
इंक्रीज हाँ
समझ में आ गया ना? तो ये क्या होगा? स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग। बट यही क्वेश्चन कह दिया जाए कि आपको सिंपल इंक्रीजिंग बताना है और सिंपल डिक्रीजिंग बताना है, तो क्या करिए, जो रेस्ट पॉइंट है ना इनको इन्वॉल्व कर दीजिए। क्या कर दीजिएगा?
इन्वॉल्व
तो उस समय आप क्लोज इंटरवल ले लेंगे। क्या ले लेंगे?
क्लोज
क्लोज इंटरवल। अभी ये इन्वॉल्व नहीं है तो अभी ये ओपन इंटरवल है। समझ में आया? तो देखिए फंक्शन दो जगह इंक्रीजिंग है और एक जगह डिक्रीजिंग है।
डिक्रीज
तो आपसे ओवरऑल बोलेगा बताइए इंक्रीजिंग कहाँ है, तो आप लिखेंगे इंक्रीजिंग इन, पहला इंटरवल आया देखिए increasing minus infinity to माइनस टू, ये इस पे इंक्रीज कर रहा है, बोलिए ऐसा नो। फिर कहाँ इंक्रीज कर रहा है? थ्री टू इन्फिनिटी, लास्ट वाला। तो यहाँ लगाएँगे यूनियन, क्या लगाएँगे?
यूनियन।
यूनियन, क्योंकि दो सेट को ज्वाइन करना है तो आप यूनियन से लगाते हैं थ्री टू इन्फिनिटी। डन, ये इंक्रीजिंग हो गया। और डिक्रीजिंग कहाँ जाएगा? Minus two to three, check कर लीजिए आंसर में, माइनस टू टू थ्री में ये डिक्रीजिंग जा रहा है। इस तरीके की टेबल बनाएँगे और आपका आंसर आ जाएगा। ओके, इस तरीके की आपको टेबल बनाना है। तो ये एक्सरसाइज में बस आपके इतना ही लेवल है, इससे ज़्यादा लेवल बिल्कुल नहीं है। हाँ, आपको टिग्नोमेट्री टाइप के क्वेश्चन थोड़े से परेशान कर सकते हैं। आपको टिग्नोमेट्री वाले क्वेश्चन जो हैं हल्के से वो क्या करेंगे, परेशान करेंगे, क्योंकि उसमें आपको थोड़ा सा वैल्यू वगैरह आइडेंटिफाई करने की ज़रूरत पड़ेगी। ओके, तो मैं आपको थोड़ी सी मदद कर देता हूँ कि टिग्नोमेट्री में आप सॉल्व कैसे करेंगे।
हाँ।
देखिए, अगर कहीं पर इक्वेशन आती है sine x equal to sine alpha की, ओके, तो इसका सोल्यूशन सीखिए, x equal to n pi plus minus one की पावर एन इंटू कितना, अल्फा। <coughs> ये आपको याद करना पड़ेगा। ओके, दूसरा cos x equal to cos alpha, so x equal to two n pi plus alpha, ये cos के लिए। ओके, और तीसरा है tan x equals to tan alpha, so इसके लिए आता है x equal to n pi plus alpha. <clears throat> बस ये चीज़ें आपको याद रखनी है। ओके, <coughs> कोई दिक्कत?
नहीं।
हम्म, तो हाँ, यहाँ अल्फा है, एग्जैक्टली ये अल्फा है यहाँ पे।
अल्फा हो ना।
डन। तो ये तीन इक्वेशंस अगर आपको बनते हैं तो आप इससे सारा कुछ पता लगा लेंगे। थोड़ी ट्रिग्नोमेट्री बस आपको दिक्कत करेगा, बाकी इसमें कोई भी दिक्कत करने लायक चीज नहीं है।
नहीं है।
चलिए आइए तो अब इसके करते हैं क्वेश्चंस। ओके, स्टार्ट करिए क्वेश्चन करना।